चुनावों में इस्तेमाल होने वाली इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन EVM में VVPAT के मुद्दे पर आखिर चुनाव आयोग विपक्षी गठबंधन INDIA का जवाब क्यों नहीं दे रहा? और आज बोल के लब आजाद है तेरे में दूसरा मुद्दा होगा, आखिर भारतीय जनता पार्टी नफरती नेताओं का साथ क्यों देती है, हिंसा का समर्थन क्यों करती है? और यह अपने आप में एक बहुत ही शॉकिंग स्टडी है।
न कोई ताकत, न कोई अदावत, और चाहे पूरा सिस्टम ही क्यों ना चाहे, तेरे बोल पर अंकुश नहीं डाल सकते। बोल कि लब आजाद हैं तेरे।
मगर सबसे पहले चुनाव आयोग और विपक्षी गठबंधन INDIA के बीच में जो इस वक्त तू तू मैं मैं का खेल चल रहा है, Congress के नेता JaiRamRamesh ने चुनाव आयोग को एक और खत लिखा है दोस्तों, और उसमें उन्होंने चुनाव आयोग पर कुछ गंभीर आरोप लगाए हैं। वो आरोप क्या हैं आपके स्क्रीन पर। Congress महासचिव JaiRamRamesh ने चुनाव आयोग द्वारा VVPAT संबंधी चिंताओं को खारिज किए जाने के बाद सोमवार को एक बार फिर मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार को पत्र लिखकर आरोप लगाया कि चुनाव आयोग विपक्षी दलों के सवालों और EVM से संबंधित वास्तविक चिंताओं का ठोस जवाब देने में विफल रहा है, नाकाम रहा है। इस पत्र में Congress नेता ने लिखा, 30 दिसंबर को विपक्षी गठबंधन की तरफ से चुनाव आयोग को भेजे गए पत्र पर चुनाव आयोग ने जवाब दिया है। मैंने चुनाव आयोग से EVM और VVPAT पर चर्चा और सुझाव के लिए आयोग से मिलने का वक्त मांगा था, लेकिन उन्होंने मांग को ठुकरा दिया। मेरा सीधा सवाल दोस्तों, चुनाव आयोग विपक्षी गठबंधन से मिल क्यों नहीं रहा है? और आपने दो पंक्तियों का जवाब दे दिया। पहले आप विपक्षी गठबंधन से कहते हैं कि भाई आपको जो जवाब चाहिए आप हमारे website में चले जाइए। विपक्षी गठबंधन से मिलिए, आप चुनाव आयोग हैं, आप पक्षपात नहीं कर सकते। उनके जो सवाल हैं उनका जवाब दीजिए ना। और सबसे बड़ी बात, वो लोग EVM पे सवाल नहीं खड़े कर रहे हैं, वो लोग VVPAT यानी कि वोट देने के बाद जो आपके हाथ में पर्ची आती है उसको लेकर सवाल खड़े कर रहे हैं। मगर चुनाव आयोग का जो जवाब है वो अपने आप में बहुत शॉकिंग है। चुनाव आयोग ने क्या कहा है? चुनाव आयोग ने JaiRamRamesh को अपने जवाब में कहा कि रमेश ने खुद सुप्रीम कोर्ट में EVM और VVPAT के मुद्दे पर जो याचिका दाखिल की थी वो भी अभी तक कोर्ट के सामने लंबित ही है। आयोग ने कहा कि EVM में कोई खामी या अनियमितता नहीं है। अब यहीं पर चुनाव आयोग की शैतानी आपको दिखाई दे रही है दोस्तों। विपक्ष ने कहीं पर भी EVM पर सवाल नहीं खड़े किए। वो क्या कह रहा है मैं आपको बताता हूं। वो लोग सिर्फ इतना कह रहे हैं कि जब भी कोई व्यक्ति वोट डाले तो वोट डालने के बाद जो पर्ची निकलती है, वो पर्ची वोट देने वाले व्यक्ति को दिखाई जाए। वो चेक कर ले कि भाई मैंने जिस व्यक्ति को वोट दिया है, वो मेरी पर्ची में भी दिखाई दे रहा है नहीं। और उसके बाद उसी पर्ची को एक बक्से में डाल दिया जाए। क्यों? ताकि जो भी परिणाम आए, जो भी परिणाम आए, उसे उन पर्चियों से हम मिला सकें, ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए। पूर्व मुख्य चुनाव आयुक्त एस वाई कुरैशी ने एनडीटीवी को दिए गए इस इंटरव्यू में भी कहा है कि VVPAT की पर्चियों के 100 प्रतिशत मिलान में आखिर चुनाव आयोग को क्या दिक्कत है, वो भी कह रहे हैं। EVM में कोई खामी नहीं है, मगर VVPAT यानी कि वोट डालने के बाद जो पर्ची निकलती है उसे मिलाया जाना चाहिए चुनावी नतीजों से जो EVM से निकल के आता है। यह बात तो एस वाई कुरैशी भी कह रहे हैं। एस वाई कुरैशी भी ये कह रहे हैं कि विपक्षी दलों से चुनाव आयोग को मिलना चाहिए। तो बड़ा सवाल कि चुनाव आयोग उनसे क्यों नहीं मिल रहा है? JaiRamRamesh ने अपने खत में कुछ सवाल उठाए हैं जिनका जवाब दिया जाना बहुत जरूरी है। वो क्या कह रहे हैं दोस्तों, आपके स्क्रीन पर। चुनाव आयोग के जवाब में JaiRamRamesh ने क्या कहा? JaiRamRamesh ने चुनाव आयोग को लिखे पत्र को सोशल मीडिया पर साझा किया। JaiRamRamesh ने सोमवार को राजीव कुमार को लिखे गए पत्र में कहा, मैंने आयोग के साथ INDIA के घटक दलों के नेताओं की मुलाकात के लिए समय देने का साफ अनुरोध किया था। मुलाकात के एजेंडे में VVPAT के उपयोग पर चर्चा करना और सुझाव देना शामिल था। हमारी मांग मानने के बजाय आयोग ने हमें चुनाव आयोग की website पर मौजूद एफएक्यू के जवाब पढ़ने की सलाह दे डाली। जब हमने कहा कि हमारे सवालों के जवाब इन एफएक्यू में नहीं मिल रहा, तो आयोग ने हमारे सवालों को ही गलत बता दिया। इससे साफ पता चलता है कि हम क्यों EVM और VVPAT पर दर्शकों के सामने चर्चा की मांग कर रहे हैं। राजनीतिक पार्टियों के साथ ही EVM और VVPAT को लेकर चर्चा न करना बेहद चिंताजनक है। आप जानते हैं चुनाव आयोग पर क्यों सवाल उठ रहा है? क्योंकि जब कोई विपक्ष का नेता चुनाव में कोई वाहियात बात कर देता है, तब चुनाव आयोग त्वरित कार्रवाई करता है। यहां तक कि अगर उन्होंने कोई आपत्तिजनक बात कही भी नहीं होती तो त्वरित कार्रवाई की जाती है। हाल ही के चुनावों में आपको याद है, प्रियंका गांधी वाड्रा को नोटिस भेजा गया था, आम आदमी पार्टी को नोटिस भेजा गया था। क्यों? क्योंकि उन्होंने प्रधानमंत्री NarendraModi पर टिप्पणी की थी। मगर प्रधानमंत्री NarendraModi मूर्खों का सरदार कह देते हैं, RahulGandhi के बारे में अनर्गल बयान देते हैं, तब चुनाव आयोग अपनी कुंभकर्णी नींद से नहीं जागता। VVPAT के मुद्दे पर विपक्षी दलों से ना मिलना चुनाव आयोग के पक्षपात को एक बार फिर बता रहा है। अब आप समझे कि आखिर क्यों विपक्ष चाहता है कि चुनाव आयुक्तों के चुनाव में।
प्रधानमंत्री के अलावा नेता विपक्ष और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया मौजूद हों। यही सुप्रीम कोर्ट का आदेश था और इसे ही मोदी सरकार ने पलट दिया। मोदी सरकार चाहती है कि चुनाव आयोग पूरी तरह से उसके काबू में हो। आज चुनाव आयोग विपक्षी गठबंधन से मिल ही नहीं रहा। मैं यही तो समझना चाहता हूं कि ऐसा आप क्या कर रहे हैं जिसके चलते आप विपक्षी दलों से नहीं मिल सकते। चुनाव आयोग का काम है कि चुनाव की जो प्रक्रिया है वो सुचारू ढंग से चले। VVPAT की पर्चियों को गिनने में, उनका EVM से निकले नतीजे से मिलान कराने में आखिर क्या प्रॉब्लम है चुनाव आयोग की? इसके लिए आपको सुप्रीम कोर्ट जाने की जरूरत नहीं है। विपक्ष सुप्रीम कोर्ट इसलिए गया है क्योंकि आप उन्हें सुनने को राजी नहीं हैं। आपको कई सवालों के जवाब देने। पहले सवाल का यह जवाब देना है कि जब वोटिंग हो जाती है तो EVM की मशीन्स जो होती हैं वो चुनाव आयोग की निगरानी में क्यों नहीं होती हैं? केंद्र सरकार के अंतर्गत आने वाले जो पैरामिलिट्री फोर्सेस हैं उनकी निगरानी में क्यों होती है? बड़ा सवाल यह भी कि सोर्स कोड, हर EVM मशीन का एक सोर्स कोड होता है जिससे चुनावी नतीजे बदले जा सकते हैं। वो सोर्स कोड चुनाव आयोग के पास क्यों नहीं होता? बताइए। रक्षा मंत्रालय के अंतर्गत आने वाली दो एजेंसीज के इंजीनियर्स के पास वो सोर्स कोड होता है, क्यों? ये तमाम सवालात हैं जिनके जवाब देने चाहिए आपको, जिनसे आप बच रहे हैं। मामला इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के सामने इसलिए क्योंकि चुनाव आयोग इस मुद्दे पर पारदर्शिता नहीं बरत रहा। वो विपक्षी दलों से भी मुलाकात नहीं कर रहा, जो अपने आप में शर्मनाक है। मैं एक बात स्पष्ट कर दूं दोस्तों, मेरा इस वक्त यह मानना है कि EVM को हैक नहीं किया जा सकता, यह मेरा भी मानना है। मगर जहां तक VVPAT, VVPAT पर्चियों की बात है, उस मुद्दे को लेकर जो विपक्ष मांग कर रहा है वो बिल्कुल वाजिब है और सुना जाना चाहिए। बोल के लब आजाद है तेरे में आज का दूसरा मुद्दा भाजपा के नफरती नेताओं का। दोस्तों, आपके स्क्रीन पर यह है टी राजा सिंह, यह है भाजपा के नेता, महाराष्ट्र में एक बार फिर पहुंच गए हैं दोस्तों, और एक बार फिर जहरीली बयानबाजी कर रहे हैं, एक बार फिर मुसलमानों पर हमला बोल रहे हैं। यही नहीं, महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे को चुनौती भी दे रहे हैं। मैं समझना चाहता हूं कि क्या महाराष्ट्र में लॉ एंड ऑर्डर दुरुस्त रहे, क्या इस बात से वहां की सरकार इत्तेफाक नहीं रखती? आखिर क्यों इस व्यक्ति को इजाजत दी जा रही है और यह गली गली घूमकर, और यह दूसरी बार कर रहा है, यह व्यक्ति गली गली घूमकर इस तरह की भड़काऊ बयानबाजी कर रहा है, आखिर क्यों? और आखिर क्या वजह है कि महाराष्ट्र सरकार इस पर खामोश है? भाजपा ऐसे भड़काऊ नेता को क्यों बढ़ावा देती है?
पूरी लंबी चौड़ी फहरिस्त है ऐसे नेताओं की। टी राजा सिंह है ही। रमेश बिधूड़ी ने संसद के अंदर किस तरह की बयानबाजी दानिश अली के बारे में की थी, यह भी आप जानते हैं। मैं ये समझ नहीं पाता हूं कि नफरती नेताओं को क्यों बढ़ावा भाजपा देती है। वो नेता जो हिंसा को बढ़ावा देते हैं उसे क्यों बढ़ावा दिया जाता है? क्योंकि अब जो मैं आपको खबर दिखाने वाला हूं वो और भी शॉकिंग है। आपकी स्क्रीन पर दोस्तों ये हैं एसएचओ सुबोध सिंह। इन्हें 3 दिसंबर 2018 को मौत के घाट उतार दिया गया था। सियाना में हिंसा होती है और इसमें आरोपी है भाजपा के जोनल प्रमुख। ये देखिए, तमाम आरोपियों में भाजपा के मौजूदा जोनल प्रमुख सचिन अहलावत का नाम था। यह था तमाम आरोपियों में उनका नाम। और अब भारतीय जनता पार्टी ने उन्हें नियुक्त कर दिया है एक अहम पद पर। अब वो भाजपा के जोनल प्रमुख हो गए हैं। वो व्यक्ति जो आरोपी है इंस्पेक्टर सुबोध कुमार सिंह की हत्या में, ये देखिए, ये लिस्ट मेरी नहीं है, इसमें देखिए तमाम जो चेहरे हैं इनमें से एक सचिन अहलावत भी है। अब भाजपा ने इनको जोनल प्रमुख बना दिया है। यह सवाल अपने आप में बहुत हैरत में डालता है कि किस तरह से भाजपा इस तरह से नफरती नेताओं को बढ़ावा देती है। ये चीज समझ के परे आखिर भाजपा को ऐसे क्यों लगता है कि हिंसा को बढ़ावा दिया जाए, नफरत को बढ़ावा दिया जाए। Inspector Subodh Kumar Singh mob violence में मारे गए थे, भीड़ द्वारा की गई हिंसा में मारे गए थे। वो वीडियो सबके सामने है। मगर बड़ा सवाल यह कि जिस व्यक्ति का नाम आरोपियों की लिस्ट में है, अब भाजपा ने उसे जोनल प्रमुख बना दिया। यह बार-बार किया जाता है और लगातार किया जाता है और यह सब हमारी समझ के परे है कि एक पॉलिटिकल पार्टी का हिंसा और नफरत से इस कदर लगाव कैसे हो सकता है। मैं उम्मीद करूंगा कि भारतीय जनता पार्टी इस पर विचार करेगी, क्योंकि मैं जानता हूं कि हर चीज को आप चुनावों के साथ जोड़ते हैं। बिल्किस बानो के हत्यारों को भी आप इसलिए रिहा कर देते हैं क्योंकि आपको लगता है कि उन्हें रिहा करने से आपको वोट्स ज्यादा मिल जाएंगे। यह कहीं ना कहीं सभ्य समाज के चेहरे पर भी तमाचा है कि वो बलात्कारियों को बर्दाश्त कर रही है, हत्यारों को बर्दाश्त कर रही है, हत्या के आरोपियों को बर्दाश्त कर रही है और नफरती भाषण देने वाले नेताओं को बर्दाश्त कर रही है, जैसा कि राजा सिंह, जिसकी मिसाल मैं आपको दे चुका हूं। मैं उम्मीद करूंगा और मैं जानता हूं यह उम्मीद ही बेमानी है, भाजपा इस पर आत्ममंथन करेगी। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।